प्रिय विद्यार्थियों आज हम आपको इतिहास के पहले अध्याए जो अक्सर इसना तक अक्षाओं में प्रारमिक रूप में पढ़ाया जाता है लेकिन ये इतिहास के लिए भारती इतिहास के निर्माण के लिए सर्वाधिक महत्वण प्रश्ण है और इसे आप कह सकते हैं कि भारती इतिहास को जानने के साधन स्रोत क्या थे sources to know the Indian history या ये कहले कि survey of the sources of ancient Indian history तो मेरे विद्यार्थियों इसमें सबसे महत्वण बात ये है कि जो इतिहास को जानने का हमारे प्राचीन भारत का जो इतिहास है उसको जानने के जो विभिन तत्यों को अगर हम उसका अपना निर्मार करते हैं तो उसके जो विभिन सुरूप है जो तमाम चीज़ें हैं जिनसे हम इतिहास जानते हैं उनको इस अध्याय में हम ले आएंगे हाला की प्राचीन काल के इतिहास के लिखन के बारे में जो पास्चाते इतिहासकार हैं योरोप के जैसे फलीट है, एल फिंस्टन है, विंसेंट इसमित है या भारती इतिहास कारों में आरसी मजुमदार हैं या रामा शंकर तिरपाथी हैं इन लोगों ने ऐसा लिखा है कि प्राचीन भारत के इतिहास के निर्माड में जो तथे हैं उनमें बड़ा अभाव है और इससे एक इतिहास का निर्माड करने में बड़ी मुश्किल आती है लेकिन प्रोफेसर विशंभर शरण पाठक ने और इसके बाद अनेक इतिहासकारों ने इस पर बड़ा ही गंभीर चिंतन किया और ये पाया कि भारत का अतीत इस मर्णिय घटनाओं में जो उसकी एतिहासिक मेधा थी वो थी लेकिन उसका सुरूप भिन्य था मैंने भी अपनी पुस्तक भारती इतिहास लेखन में इस बात को बड़े ही जोरदार ढंक से कहा है कि प्राचीन भारत में इतिहास लेखन की एक परंपरा थी उसको समझना हमें विवेक पर होगा इतिहास को जानने के बच्चों दो तरह के साधान सुरूथ होते हैं एक होता है लिट्रेरी सोर्सेस जिसे कहते हैं और दूसरा होता है वो है आर्कियोलाजिकल सोर्सेस लिट्रेरी सोर्सेस का मतलब जो साहितिक शूरूथ और Archaeological Sources का मतलब है पुरा तातिक स्रोत यानि जो हम साहित में पाते हैं यानि किताबों में लिखा हुआ जो कुछ मौजूद है चाहे वो पत्थरों पे लिखा हो या किसी भी तरह के ताड़ पत्थरों पर लिखा हो चमनों पर लिखा हो या किताबों में लिखा हो और वो है साहितिक स्रोत और जो खंड़रों में तमाम तरह की चीजें हमें प्राप्त होती हैं प्राचीन, भितियों, परिस्तम्हों पर और तमाम जो है वो चित्र और ऐसे सिक्के और चीजें जो प्राप्त होती हैं पुरा तात्विक यानि पुरानी चीजों के आधार पर इतिहास को हम जानते हैं या इतिहास का निर्मान करते हैं यह सही है कि हुएन सांग ने कहा था कि प्राचीन भारत में उसकी पंति है कि यह एंशेंट इंडियंस लेकिन हम जानते हैं आओ हम बताना चाहते हैं कि प्राचीन समय के श्रोतों को हम कैसे जानेंगे तो पहले जो साहितिक श्रोतों को हम लेते हैं इसमें धार्मिक ग्रंथों का मैं पहले उलेख करूंगा जिसमें पाली प्राकिर्त और संस्कृत के ग्रंथ हैं धार्मिक गरंथों में इन में ब्रामणों के गरंथ हैं, बौधों के गरंथ हैं और जैनों के गरंथ हैं ब्रामण गरंथों में सबसे पहले वेदों का जिकर आता है और इन वेदों की संख्याचार है आप जानते हो कि इसमें प्राचीनतम रिग वेद है फिर साम वेद है यजुर वेद है अथर्व वेद है लेकिन इन वेदों में विशेश करके रिग वेद में आरियों के बारे में विशेश जानकारी मिलती है जैसे एक पुस्तक ही लिखा हमारे सतंता सेनानी बाल गंगादर तिलक ने जब वेजेल में थे कि आर्कटिक होम अफ दी वेदाज और इस तरह से वेदों में जो सामगरी उपलब्ध है उसके बारे में यू एन घोशाल ने इस्टडीज इन इंडियन हिस्ट्री और कल्चर मे लिखा था कि दवेडाज आकूपाई एन इंपार्टेंट प्लेस इन दा इवेलुएशन अफ इंडियन हिस्टोरियोग्राफी यानि वेद जो है भारती इतिहास के लेखन में एक महतुपूर्ण भूमिका निभाते मेरे पच्चो इनके बाद ब्रामध ग्रंथ हैं इन में ब्रामध ग्रंथ में यग्यों के बारे में लिखा है कि कर्मकान्णों का विधान क्या था और इनमें प्रमुक ग्रंथ हैं ब्रामधों में एतरेय, शत्पत और पंचविश और गोपत इने ब्रामध ग्रंथ कहते हैं फिर आते हैं आरणयक ग्रंथ, आरणयक का अर्थ होता है वन, और ऐसे ग्रंथ जिनका ध्यान वनों में जाकर के प्राचीन समय में विद्यार्थि किया करते थे, उन्हें आरणयक कहा गया है। उपनिशद को अगर हम इसका वो संधी करें, तो उप का आर्थ होता है निकट और निशद का आर्थ होता है बैठना, यानि गुरु के निकट बैठ करके जो ज्ञान प्राप्त किया जाए, वो उपनिशदों में मिलता है। प्रमुक उपनिशदों में विर्हतार अड़यक उपनिशद है, चांदों के उपनिशद है, जिन में भारत के भारती दर्शन का और बिम्बसार के पहले का इतिहास कुछ मिलता है। उपनिशदों को किसी एक व्यक्ति ने या एक समय पर नहीं लिखा गया था, ये एक धीरे-धीरे समय के साथ ये विक्सित हुए, और बचों इनके बाद वेदांग आते हैं, वेदांग की संख्या छे है, जिसमें शिक्षा, कल्प, व्याकरन, निरुक्त, चंद और इन्हें वेदांग कहा गया है, जिसमें ततकालीन समाज का कुछ उलेख है, और इनमें जो धर्म पर प्रकास डालते हैं, इस समय सुत्रों की रचना हुई, जैसे धर्म सुत्र है, और जो ग्रही सुत्र में ग्रही संसकारों पर प्रकास डाला गया है, इस मृतियां इसके ब मनस्मृति और यागयवल के स्मृति इन स्मृतियों में भी अनेकत प्राप्त होते हैं इनके बाद हम महाकावियों की बात करेंगे महाकावियों में मुख्यरूप से रामाइड है महाभारत है जिनकी रचना आदिकवी बालमी की ने और वेद व्यास ने की थी इनमें ततकालीन सामाजिक, राजनीतिक, धार्मिक और आर्थिक इस्थिति पर प्रकाश पढ़ता है डाक्टर रामा शंकर तिरपाठी ने प्राचेन भारत का इतिहास में लिखा था कि निसंदेह इन प्रवंध महाकाव्यों में भारत की ततकालीन, धार्मिक और सामाजिक इस्थितियों का रूचिकर संग्रह हुआ है मिरे बचों इसके बाद हम पुराणों का उलेख करेंगे जिनकी संख्या 18 है और इन में एतिहासिक महत्यों की जो हैं वो पांच ही हैं जैसे मत्स पुराण, भागवत पुराण, विश्टू पुराण, वायु पुराण और ब्रम्हांड पुराण पुराणों कार्थ होता है पुराना और डाक्टर रामा शंक त्रिपाथी को अगर हम फिर तुम्हारे सामने कोट करें तो कहना होगा कि उन्होंने लिखा है कि पुराण अंधकूप में आलोक रश्मिका काम करते हैं बच्चों इसके बाद हम बौद गरंथों की चर्चा करेंगे बौद गरंथों की भाषा मूलतह पाली और प्राकिर्त है इन में पहले पिटक जो तीन है विनय पिटक, सुत्र पिटक और अभिदंब पिटक की मैं बात करूँँगा तो विनय पिटक में जो मठों में भिक्खु रहा करते थे उनको दिशा निर्देश दिये गए सुत्र पिटक में महा मानो बुद के शिक्षाओं का साराश है अभिदंब पिटक के बिटे साथ संग्रा हैं जिसमें महामाना बुद्ध के शिक्छाओं के दार्शनिक व्याक्या की गई है और इसके बाद जातकों का मैं उलिख करूँगा जिसमें महामाना बुद्ध के पूर्वजन्मों की कथाएं हैं और इन जातकों का बहुत महत्व है इतिहास के निर्माण में बहुत गरंथों में मिलिंद पन्हों को भी याद किया जाता है जिसमें मिनेंडर के समय का जानकारी मिलती है दीप वईश है महा वईश है इन पुस्तकों में मोरेकाल के उपर हमें जानकारी मिलती है बच्चों जैन गरंथों में हम उलेख करेंगे भदर बाहुचरित का परिसिस्ट परव का पुड़ी आश्रो कथा कोश का और लोग विभाग का ये जैन साहित जो है उनके बारह अंगों में बाटा जाता है जिन में ततकालीन भारत के राजतंत्रों की और जो समय गरतंत्र थे उनकी जानकारी हमें मिलती है इसके बाद बच्चों आता है धर्म निर्पेक्श साहित यानि जो धार्मिक नहीं है जिन में जैसे नाटक हैं कविताएं हैं जो कालपनिक हैं और जिन में जीवन चरित हैं जो अन्य तरह के हैं जैसे हम पहला नाम लेंगे कोटिले के अर्थ शास्त्र का कहा जाता है कि इसकी रशना विश्ण गुप्त ने जो चनक गाउं का रहने वाला था और कोटिल गोत्र का था उसने चौथी सदी इसा से पहले चंदृत के शासन विवस्था का इसमें यानि शासन तंत्र कैसा होना चाहिए इस पर ये पुस्तक लेखी थी फिर मुद्रा राक्षस ने एक नाटक लिखा था मुद्रा राक्षस का एक नाटक है जिसे विशाक दत्र ने लिखा था बच्चों इसमें नंद वैश के पतन का उलेख है और ये साथवी सदी में लिखा गया काली दास का नाम आपने सुना है संस्कित के महान नाटक कार इनकी जो एक नाटक है मालविकागनि मित्रम इसमें बचों पुश मित्र और यवनों के बीच जो लडाई हुई थी उसका उलेख है फिर हम हर्ष शरित की बात करेंगे जिसे वान भठ नामक कवी ने साथवी सदी में लिखा था और इसमें राजा हर्ष के समय का उलेख है आप जानते हैं थानिश्वर का जो नरेश था हर्ष वर्धन और इसके बाद बचों पतंजली की महाभाश है जिसमें मौरेकाल की जानकारी है गारगी संगिता जो एक गारगी एक विदुशी थी उसकी गारगी संगिता में यवनों के हमले का उलेख है और बचों अब हम उस पुस्तर का नाम लेने जा रहे हैं जिसे भा जाज तरंगिनी कल्हन नामक इतिहासकार ने इसमें कश्मीर का इतिहास लिखा था बारहन शेताब्दी का और इसके बारे में यूएन घोशाल ने इंडियन हिस्ट्री एंड कल्चर में लिखा है कि एमांग आथर साफ हिस्टारिकल काव्याज कर्णरा बियांड डाउट अकुपाइज ए पोजीशन आफ प्री एमिनेंस बाइ वर्चु आफ इस अटेंशन तो दे मिनीट आफ जनरल एड्मिनिस्ट्रेशन बच्चो कल्हन के इस गरंथ के बाद विक्रमांक देवचेतिर का भी नाम इसी स्वाय आता है जिसमें बिलहन ने चालू के वंश के बारे में लिखा है और नौ सांग चरित है जिसकी लेखन परिमल गुप्त ने किया था इसमें परमार वंश का उलेख है गौड वाहो है जिसका लेखक वाकपति राज था उसने कन्नौज के नरेश यशो वर्मा की विजियों का उलेख किया है और इसके हिलाबा बच्चों आपको बताऊं कि लोकल क्रानिकिस भी यानि इस्थानी भाषाओं में भी पुस्तके लिखी गई जैसे गुजरात में रस माला किर्टी कौमदी जो सुमेश्वर ने लिखी थी प्रबंध चिंता मणी जो मेरु तुंगा ने लिखी थी प्रबंध कोश जो राजशेखर ने लिखी थी और हमीर मद मर्दन और वास्तु पाल तेज पाल प्रशस्ती जो जैसिंग ने लिखी थी वसंत विलास जो बाल चंदर ने लिखी थी इसमें भी कहीं न कहीं इतिहासी कुलेख हैं इसी तरह से असम में जो बुरंजीज लिखी गई असमी भाशा में और नेपाली भाशा में जो वनशावलियां उपलब्ध हैं इसी तरह से बच्चों जो तेरहनी शताबदी में सिंध का एक इतिहास जो अरब विजय का चच नामा नामक ग्रंथ में हमें मिलता है इसी समय हम अगर दक्षिन में देखें तो तमिल साहित है जो बहुत ही विपल और सम्रिद साहित है इसी तरह संगम युग का साहित भी उपलब्ध है और बच्चों आपको बताओं कि जो दर्बारी कवीट थे दक्षिन में उन्होंने नंदिक कलाम बकम ये पलो राजा नंदि वर्मन तृतियक को इसमें नायक मान कर लिखा गया है हलाकि यह इसे क्वासी हिस्टारिकल नेचर का कहा जाता है यानि यह पूरी तरह से इतिहासिक नहीं है लेकिन कलिंग तुप परानी इसमें कलिंग पर कुलो तुंग प्रथम का हमले का उलेख है और ओटा कुटर ने एक वो अपने तीन जो कृतियां हैं उसकी वो क्रमशह, विक्रमचोल, कुल तुंग दुथिय और राज-राजा दुथिय पर लिखा बचों, चोहान वंश का इतिहास एक पृत्वी राज-रासो में कहा जाता है कि ये चंदवरदाई ने लिखा था ये वीर गात्था काल के हिंदी साहित का यहां पर उड़े हो रहा है और यहीं पर तुमको बताओं कि विपल साहित एक बहुत विश्वसनी साहित विदेशी यात्रियों के वरितान्त भी है हमारे देश में बहुत सारे प्राचीन समय से ईसा के पहले से ही विदेशी यात्रिया आते थे कि युनान से रोम से अरब से मिसर से और उन्होंने चीन से तिबस से और उन्होंने बहुत सारे ग्रंथ ऐसे लिखे हैं जिसमें उनके सनस्मरणों में काफी विपल साहित का उलेख है बच्चों हेरोडोटस का नाम अपने सिना है जिसे इतिहास का पिता कहते हैं पांचमी सदी इस्वीपूरो में उसने जो भारती सीमा प्रांत थे और हकमी एमपायर उसके बीच जो संपर्क था उसके बारे में लिखा है इसी तरह टेसियस ने अपनी रचना में भारत का उलेख किया है और सिकंदर के हमले के समय उसकी सेना के साथ बहुत सारे लिखक, कवी, कलाकार, चिकिस्चक और इतिहासकार भी चल लहे थे उन्होंने भी जो लिखा है उसमें भारत का उलेख है एक पुस्तक थी इंडिका जिसे मेगासनीज ने लिखा था और वह चंदर्त मौरे के दर्बार में यूनानी राजदूत के रूप में रहा था दुर्भागे से अब इंडिका उपलब्द नहीं है लेकिन इसके उलेख जो है वो अनेक यूनानी उसमें मिलता है मैं बताओं आपको कि जो सबसे प्रारंभिक यूनानी उलेख हमें मिलता है वो साइलाक्स ने जो सिंध की ईसा से पांस सो सत्रा साल पहले उसने जल यात्रा की थी उसने उसका उलेख किया लेकिन अब वो उपलब्द नहीं है इसी तरह से लेटिन लेख को में एरियन ने कॉर्टियस, रुफस, कुंटस ने डियोडोरस, सिकुलस ने जस्टिन ने, प्लूटार्क ने और मेगा सनीज का नाम मैंने भी लिया था उन्होंने इसका उलेख किया बच्चों, एरियन ने भी इंडिका का उलेख किया है जिसमें नियारकस के जलियात्रा का और स्ट्रेबो की भूगोल में प्लीनी और टॉलेमी के पुस्तकों में भी पेरिपलस आफ दे एरिथ्रियन सी नामक पुस्तक में जिसका लिखा का ग्यांत है युनानी था, उसने इसा से पहली पहली, एक सौ साल पहले जो मिसर में रहता था और उसने भारती ये बंदरगाहों तक इसा से 80 साल बाद उसने उसकी व्यात्रा की थी उसने यहां के बंदरगाहों का उलेख और यहां के व्यापार का उलेख किया है कि किन चीज़ों का व्यापार होता था टालेमी में दूसरी सदी में जो उलेख किया है वो सेकंडरी सोर्स है यानि दूती एक सोर्स है और पलीनी ने भारती पश्वों का भारती वरिक्षों का और यहां के खनिच पदार्थों का पर्थम सेंचुरी में यानि फर्स सेंचुरी में इसका उलेख किया था और इन तमाम शास्त्रों का जो अंग्रेजी अन्वाद है वो जे डबलू मैक करिंडिल ने किया है बचों जो अभी मैं आपको बता रहा था कि चीनी यात्री भारत में बहुत सारी आये बहुत सारे चीनी यात्रियों का जिनोंने भारत की यात्रा की थी इनका पहला उलेख फो तसू तुंग की नामक चाइनीज बुद्धिस्ट इंसाइक्लोपीड यानि शब्द कोश में मिलता है लेकिन उनका बहुत डिटेल नहीं है जो इसका अधिक है वो मूल रूप से वो हम आते हैं तो यहाँ पर जैसे आपको बताओं की यहाँ पर बेटे जैसे सुमा शीन ने जो चीन का पहला इतिहास कार था उसने भारत का उलेख किया इसा से पहली सदी में और जो चीनी बौध भिक्षु थे फाहियान, हुएंतसान, इतसिंग, इन्हों ने जो इनकी रचनाएं हैं जैसे हुईली ने लिखा है वेंसांग की जीवनी मात्वा लिन की भी रचनाएं हैं तो इनमें जो जैसे हमें उलेख मिलता है सीथियन्स के और यूछीज के हमले का और एक चे की का एक जो संसमरण है सू मा सीन और सीन हान चू इसमें ये है तो हान वन्श का परवर्टी इतिहास लेकिन इसमें फान ये ने तीन सो अंठानवे से चार सो पैतालिस इसमी तक इसमें भारत का उलेख किया था और फिर बचों तिबती वरितांद का हम उलेख करेंगे जिसमें लामा जो थिबती था उसने कांजूर और तांजूर नाम की पुस्तक लिखी ये इतनी महतपूर्ण पुस्तकें हैं कांजूर और तांजूर ये जिनका मंगोलियन भाषा में और चीनी भाषा में इसका काफी प्रोग किया गया विशेशकर मंगोल साहित जो है या मंगोल इतिहास लेखन जो भारत से संबन्द रहा और जो तिबती वरितान्त हैं वो इसी में मिलते हैं सबसे विश्वस्नी और महतवपोंट जो प्रथम इतिहास मिलता है वो मुस्लिम यात्री जब भारत में आना शुरू करते हैं इसमें अलबरूनी का नाम तुम जानते हो कि उसकी पुस्तक तहकिक हिंद में प्रथम बार तदकालीन भारत की जो विस्तरित जानकारी है वो मिलत है और ये पहला ऐसा जो अगर मुस्लिम लेखक देखें तो अबन खुर्दाद बेह था जिसकी पुस्तक बुक आफ रूट्स एंड किंडम्स थी जिसने 844 से 848 इस्वी में ये भारत का उलेख किया था और उसके बाद अबुजैद हसन ने भी किया था लेकिन अबुरिहान जिसको अब अलबरुनी के नाम से लोग दुनिया जानती है और जो अलबरुनी के नाम से विक्यात हुआ जो घजनी के सुल्तान महमूद के समय में यानि 1030 इस्वी में भारत आया उसने संस्कित का धैन किया काफी समय यहा रहा और उसने बड़ी ही मोटी पुस्तक एक तया की और प्रोफेसर एसेन सेन ने अलबरुनी के बारे में लिखा है कि ही प्रोडूजड मस्ट बी कांसीडर दा मोस्ट कॉम्प्रिहेंसिव एकाउंट अफ इंडिया एवर रिटेन बाई फारेनर किसी भी विदेशी द्वारा जो एक प्रामाडिक और इतना विस्तरित वो था ये पहली बार जो है वो अलबरुनी ने लिखा इसके बाद अलबिलादुरी है सुलेमान है अलमसूदी है इनके भी वित्तांतों में भारत का काफी उलेक है बच्चों पहले हम नहीं जानते थे कि जो ग्रीक साहित्य में सेंड्रो कोटस कहा जाता था या एंड्रो कोटस कहा जाता था वही चंद्रुप्त मौरे था लेकिन जब ये बात प्रफेसर रामाशंका त्रिपाठी ने लिखा है कि जब दुनिया जान गई कि जो ग्रीक साहित्य का सेंड्रो कोटस है वही भारत का चंद्रुप्त मौरे है तो यहां से हम भारतिय तिथि क्रम जिसे क्रोनोलाजी कहते हैं यानि जब तिथियां हम सबसे पहले जान गए और इन जो तिथियों का वो हमारा समय है वहां से हम जानते हैं जो दूसरा स्रोत है इतिहास प्राचीन भारत का इतिहास जाने का जिन्हें हमार्कियोलाजिकल सोर्सेज कहते हैं पुरा ताप्रिक स्रोत यानि पुरानी सामगरी पुरानी चीजे जो खंडहरों में खुदाई में मिली हों जैसे कुछ अभी लेख हों इसमारक हों सिक्के ह तो ये बच्चों जैसे आपने देखा है कि ancient monuments होते हैं, ancient inscriptions हैं, या ancient coins मिलते हैं, तो इन में काफी हमें प्राचीन भात के इतिहास के जानकारी मिलती है और जो प्राचीनतम उपलब्ध अभिलेख है, वो उत्तर प्रदेश के पुर्वांचल में बस्ती जिलेख के पिप्रहवा नामक इस्थान पर पाच्वी सदी इसा पहले का एक अभिलेख है, जिससे कलश लेख कहते हैं, कलश लेख यानि जो घड़े की उपर लिखा हुआ है शिलाओं पर, इस्थंबों पर, धातुपत्रों पर, प्रस्तरपटों पर, इस्तूपों पर, मंदिरों की दीवारों पर, गुफाओं में अनीक लेख जो लिखे गए थे, पाली और प्राकिर्त और संस्कित भाशा में, उन्हें हम इस्तंब लेख कहते हैं, तामर पत्र ले लेक कहते हैं, मूर्ती लेक कहते हैं, आप समझ रहे हैं कि जो खंबों पर लिखा है उसे इस्तंब लेक कहेंगे, जो तामे के किसी पत्र पे लिखा है उसे तामर पत्र लेक कहते हैं, भोज पत्र लेक यानि जो ताड पत्रों पर, यानि प्राचीन चीजों पर, या मूर्ती लेक यानि मूर्तियों के नीचे या मूर्तियों के उपर कोई लेक है उनको भी कहते हैं और ऐसे लेक जो है वो तमिल भाशा में भी हैं मलियाली भाशा में भी हैं कर्नन भाशा में भी हैं तेलगू भाशा में भी हैं दक्षिन भारत में बहतायत की संख्या में मिले हैं इनकी खरोस्टी लिपिके हैं जो दाहिने से बाएं लिखे जाते थे तो बच्चों हम ये बताना चाहेंगे आपको कि इस में जो ये इस मारक हैं इन में इस मारकों में जो जैसे आप सिंदुहाटी का इतिहास जानते हैं तो मोहन जोड़ो, हरपा, काली बंगा, लोथल इन सब जगहों पर खुदाई हुई और खुदाई में जो राखाल दास बनर जी को और सरजान मारशल को जो चीज़ें मिली उन से ततकालीन समाज का ततकालीन लोगों की नागरिक ग्यान का और तमाम चीज़ों के बारे में पता चलता है कला का और एक बहुत ही उन्नत प्राचीन तम सिंधु सब जिसे इंडस वैली सिविलाइजेशन कहते हैं जिसे सैंधो सब जिसे उसका पता चला तक्षिशिला में भी और पाटली पुत्र में भी खुदाईया हुई और बहुत पता चला कि ये तक्षिला जो वरत्मान पाकिस्तान में है इसके लावा हमार खुदाई हुई ये राजगीर में और बनारस के पास सारनाथ नामकिस्तान पर तो हमें पता चला कि महामानव बुद्ध के अनीक और शेश वहां से प्राप्त हुए कुशिनगर जिला देवरिया और कुशिनगर में प्राचीन समय का बुद्ध की लेटी हुई प्रतिमा औ और रामा भारिस्तूप जिसका पता जो वहां जाकर के कनिंगम ने लगाया और इस तरह से बहुत अधिक हमें प्राप्ती हुई लुम्बनी में भी अनेक सामगरी मिली और आप जानते हैं कि अशोक के इस्तंभ जगा जगा पे पहले हुए थे प्राचीन क्वाइंस सिक्के जो हैं बिट्टे जिने हम मुद्राएं के भी कहते हैं उनसे ततकालीन, राजनीतिक, धार्मिक, आर्थिक और कला के बारे में हमें पता चलता है बी जी गोखले ने लिखा था कि सिक्के बहुत महतवपोर्ण हैं इतिहास के विश्वसनीता को जानने के लिए इनसे हमें ततकाली नार्थिक इस्तितिका पता चलता है क्योंकि सोने के, चांदी के, तामबे के और मिस्षिध धातु के सिक्के मिलते हैं अगर सोने चांदी के सिक्के हैं तो यानि यह अपने आप में एक मापदंड होगा कि वो राज जो है वो बहुत थी आश्वरे शाली यह वैभाशाली था और अगर वो तामबे और अन्य मिस्षिध धातु के हैं तो यानि की राज जो है वो उसकी इस्थिती काफी दुरूबल थी प्रोफेसर अर्थ यह मिजुंदार ने लिखा है कि किसी वीदेश की आर्थ किस्थित को जानने के लिए मुद्राओं का महतपून योगदान है इन से हमें जो है वो сिकों के बारे में आपको बताओं कि प्रूफेसर आर्थ सी मिजुंदार ने लिखा था कि with the downfall of the guptas the numismatic evidence ceases to be an important source of history यानि कि आप समझ रहे हैं कि गुपतों के बाद फिर सिक्कों का कम वो मिलता है लेकिन हम जो है इनी से तीथी करम के बारे में भी जानते हैं और ये प्रोफेसर एसेंस सेंड फिर कहते हैं कि फिक्स्ट डेट इन एंशेंट इनियन हिस्ट्री इस दा इयर अलेक्जांडर्स इन वेजन जहां से क्योंकि जो अन्य जो विक्रम संबत है शक संबत है आप जानते हैं ये शक संबत विदेशी संबत है लेकिन जो गुपतों ने यानि चंदुप्ट विक्वादित ने जो संबत चलाया या कल्चुरी या चेदी राजाओं ने जिन संबतों को चलाया ये एक विशिस्ट छेत्र में और कुछ समय तक प्रैसलित रहे इस तरह से हम अगर ये क्या कहते हैं कि इनको देखें तो इनमें हमें काफी चीजें प्राप्त होती हैं जैसे कि हम तित्थी करम का निर्धारन करते हैं कुरोनलाजी का और उन पर अगर सिकों पर देवी देवताओं के कोई चित्र हैं तो उस समय का राजा शैव था या वैश्रव था या बौद था इसकी जानकारी मिलती है इसी तरह से उनमें अगर कोई चित्र खुदे हुए हैं या कोई वादेंत्र बना हुआ है तो उस समय के कला और संगीत का पता चलता है फिर वो सिके कहां कहां कितनी संख्या में मिलते हैं इसे ततकाली सामराज की सीमाओं का पता चलता है कि वो अगर बहुतायत में मिलती हैं तो वहाँ तक शायद उस राजे की सीमा रही होगी इसी तरह से कई ऐसे सिके मिले हैं जिन पर कुछ विशिस्ट चिन हैं जैसे कि समदृप्त के सिके पर उसकी वीड़ा बजाते हुए चित्र है इसकार्थ है कि समदृप्त की रुची संगीत में बहुत थी तो राजाओं की व्यक्तिकत रुचियों का भी पता चलता है कई ऐसे नए तथ भी पता चलते हैं जिन से हम जो है वो जैसे आप जानते हैं कि गुप्त काल के शासकराम रुप्त के बारे में केवल और केवल हमें सिकों से ही जानकारी प्राप्त होती है इसी तरह से विदेशों से संबंद भी पता चलता है अगर कोई ये सिके हमें किसी दूसरी भूमी पर मिलते हैं तो लगता है कि वहां तक यह व्यापार था। और बहुत सारी मूर्तियां हैं जिनसे ततकालीन लोककला जो उस समय की जनता कैसे कपड़े पहनती थी, कैसे अपना केश विन्यास करती थी, कैसे वो हाथ में कंगन पहनती थे या नहीं, तो लोककला और धर्म और सामाजिक किस्थिति का उलेक मिलता था. इसमें एक जो हम बहुत ही महत्वपूर बात ये है कि उत्खनन केवल सिंदुखाटी और महंजोदलो, तक्षिला, सारनाथ और राजगीर में ही नहीं हुआ. हमें दक्षिन पूरो एशिया में बच्चों, शिव की बहुत सारे मंदिर मिले हैं, जैसे जावा, जो वरत्मान इंडोनेशिया का एक बच्चों,